नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील वशिष्ठ, Vedic astrologer और ज्योतिष अध्यापक। मित्रों, नारियल किसे पसंद नहीं? नारियल का मीठा पानी गर्मियों में हमें एक अद्भुत ताजगी देता है। परंतु आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा सर्दियों में नारियल पीने के सात फायदे। जी हाँ, सात सेहतमंद फायदे। नारियल पानी पीना हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। यह तासीर में ठंडा होता है। वैसे तो इसका सेवन किसी भी मौसम में किया जा सकता है, परंतु कई लोगों को बहुत डाउट बना रहता है कि सर्दियों में पानी पिएं कि ना पिएं। नारियल पानी पीने से कुछ लोग परहेज करते हैं सर्दियों के मौसम में, परंतु यह बात ठीक नहीं है। आइए समझें कि सर्दियों में नारियल पानी पीने के क्या-क्या लाभ होते हैं। सबसे पहला लाभ, पाचन क्रिया को ठीक बनाने में नारियल पानी बहुत ही उत्तम माना जाता है। इसमें कुछ ऐसे पोषक तत्व और मिनरल्स पाए जाते हैं जो कि हमें बहुत लाभ पहुंचाते हैं और पाचन क्रिया को खराब नहीं होने देते। दूसरा, हमेशा एनर्जेटिक बनाए रखता है। नारियल का पानी शरीर के एनर्जी लेवल को बढ़ा देता है और इसमें एंटी एजिंग का भी गुण पाया जाता है। तीसरा लाभ, ब्लड शुगर को मेंटेन रखता है। जिन लोगों को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है वो भी नारियल पानी पी सकते हैं। नारियल पानी ब्लड शुगर को मेंटेन रखने में बहुत फायदेमंद है, परंतु ध्यान रहे, जिन लोगों को ब्लड शुगर ज़्यादा बढ़ी हुई है वो भूल करके भी ज़्यादा मात्रा में नारियल पानी ना पिएं। इसको डॉक्टर की सलाह के अनुसार ज़रूर ले सकते हैं। तीसरा लाभ, उन गर्भवती महिलाओं के लिए ये बहुत फायदेमंद है जिन्होंने अभी गर्भ धारण किया हुआ है। नारियल पानी पीने से उन्हें और उनके होने वाले बच्चे को बहुत ही स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होता है, शरीर से कमजोरी चली जाती है। और चौथा लाभ है मोटापा कम करना। मोटापे को कम करने के लिए भी नारियल का उपयोग किया जाता है। नारियल पानी में कैलोरी की मात्रा कम होती है और मल्टीविटामिन्स और मिनरल्स ज़्यादा मात्रा में रहते हैं, इससे भी मोटापा कम होता है।
अगला फायदा है कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में रखता है। नारियल पानी का नियमित सेवन करने से कोलेस्ट्रॉल लेवल नहीं बढ़ता है, अपितु कंट्रोल में रहता है। कोलेस्ट्रॉल को भी ठीक करने के लिए नारियल पानी का आप उपयोग कर सकते हैं। अगला लाभ है इम्यूनिटी बूस्टर। जी हाँ, नारियल पानी इम्यूनिटी बूस्टर की तरह ही काम करता है। आप इसे शरीर की किसी भी अवस्था में पी सकते हैं, परंतु ध्यान रखें, सर्दी, खांसी, जुकाम या ज़्यादा ठंड लगी हुई हो और छाती में बलगम जमा हुआ हो तो ऐसे में भूल करके भी नारियल पानी ना पिएं, क्योंकि ध्यान रहे, मैं फिर से बता दूं, नारियल पानी की तासीर ठंडी होती है। ये आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताएं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल Sadhguru Remedies को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।